बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel life with seher parwez. कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज की ये रेसिपी चाय लवर्स के लिए है जिन्हें चाय पीना बहुत ही ज़्यादा पसंद है, बिल्कुल मेरी तरह। बिल्कुल उन्हीं मसालों के साथ चाय बनाएंगे लेकिन नए अंदाज में बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं अपनी वीडियो, लेकिन जल्दी से जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो यहाँ सबसे पहले कुछ मसाले ले लिए हैं, जिसमें लिया है एक इंच का अदरक का टुकड़ा और ले रही हूँ हरी इलायची तीन से चार अदद, चार अदद लौंग का इस्तेमाल करेंगे और दालचीनी इसमें ऐड करेंगे एक इंच का टुकड़ा। सौंफ का इस्तेमाल कर रही हूँ मैं यहाँ पर वन टीस्पून, इससे बहुत ही बेहतरीन खुशबू आएगी और बहुत ही जायकेदार चाय बनती है। तो सबसे पहले कुछ मसालों को हमें कूटना है, जैसे इलायची को बिल्कुल हल्का सा कूटेंगे, बस खोल लेंगे उसको इस तरह से। और फिर अदरक को, अदरक को भी हमें बहुत नहीं कूटना है कि उसका रस निकल जाए, बिल्कुल हल्का सा एक दो बार कूटना है, बस इतना ही हमें इसको कूटना है। तो ये मसाले हमारे रेडी हो गए हैं। अब एक पैन ले लिया है, फ्लेम को ऑन कर दिया है और सबसे पहले इसमें डालेंगे चीनी। डेढ़ टेबल स्पून मैं चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि मैं यहाँ पर तीन कप चाय बनाऊँगी, तो मैंने डेढ़ टेबल स्पून चीनी ली है। चीनी डालने के बाद बिल्कुल भी इसको आपको स्टेयर नहीं करना है, इसमें चमचा नहीं लगाना है। इसको इसी तरह से बिल्कुल लो फ्लेम पर छोड़ देंगे, ये आहिस्ता आहिस्ता खुद ही कैरमलाइज हो जाएगा। देखिए आहिस्ता आहिस्ता से इसका कलर चेंज हो रहा है। तो जब ये गोल्डन सा कलर आ जाए, चीनी पूरी तरह से मेल्ट हो जाए, फिर आप इसको स्टेयर कर सकते हैं। तो बस मुझे थोड़ा सा और डार्क कलर चाहिए था तो मैंने इतना डार्क कलर रखा है। और फिर उसके बाद इसमें मैं ऐड कर रही हूँ पानी। ढाई कप पानी मैंने इसमें ऐड किया है और अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये जो चीनी जमी जमी सी लगेगी आपको, ये जब गर्म हो जाएगा ना पानी तो फिर ये खुद ही मेल्ट हो जाएगी इसके अंदर। तो अब जब पानी में बबल्स आने लगे, यानी कि पानी में उबाल आने लगे, तभी आपको ये सारे मसाले ऐड करने हैं। इन्हीं छोटी छोटी टिप्स और ट्रिक्स की वजह से ही एक बेहतरीन चाय बनती है, जायकेदार चाय बनती है। उन्हीं मसालों के साथ चाय का जायका बिल्कुल अलग लगने लगता है। तो देखें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इसको, सिर्फ एक से दो मिनट ही इसको पकाएंगे। कलर देखें अभी ही इतना खूबसूरत सा कलर आ गया है चाय का। एक से दो मिनट हो गए हैं, एक्सट्रैक्ट अच्छी तरह से मसालों का निकल चुका है। अब इसमें ऐड कर रही हूँ चाय की पत्ती। मैं थ्री टीस्पून चाय की पत्ती ऐड कर रही हूँ क्योंकि ये जो चाय की पत्ती है बड़ी स्ट्रॉन्ग और अच्छी चाय की पत्ती है, तो थ्री टीस्पून इनफ होता है। आपकी जो भी फेवरेट हो, आपको पता होगा कितनी स्ट्रॉन्ग है, आप उस हिसाब से चाय की पत्ती इसमें ऐड कर सकते हैं। तो पत्ती ऐड करने के बाद फिर से एक से दो मिनट ही इसे हम पकाएंगे ताकि अच्छी तरह से चाय का कलर निकल कर आ जाए। और अब टाइम आया है इसमें दूध ऐड करने का। तो दूध आप देखें क्या कलर आया है, शानदार सा चाय का। दूध डालते ही कितना खूबसूरत सा कलर लग रहा है चाय का, लग रही है ना Kadak Chai.
मैं यहाँ पर दूध ऐड कर रही हूँ डेढ़ कप, लेकिन दूध आपको ठंडा फ्रिज का इस्तेमाल नहीं करना है। रूम टेम्परेचर पर हो या तो गर्म हो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन दूध अच्छा वाला इस्तेमाल करेंगे तो ज़ाहिर है चाय भी ज़बरदस्त बनती है। चाय में दूध का भी बड़ा कमाल होता है, तो दूध अच्छा होना चाहिए। लेकिन अगर आपके पास भी पतला दूध है तो फिर आप उसको एक दो दफ़ा गर्म कर लें, तो गर्म करने के बाद उसका टेस्ट भी अच्छा हो जाएगा और दूध थिक भी हो जाएगा, तो उससे भी बड़ी ज़बरदस्त चाय बनकर तैयार होगी। तो अब चाय को देखिए फेंटना बहुत ज़रूरी है। इस तरह से चम्मच की मदद से ऊपर नीचे करेंगे तो चाय का रंग निकल कर आता है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग होती है चाय, तो ये करना बहुत ज़रूरी है। चाय जैसे जैसे पकती जाएगी वैसे वैसे उसका कलर और ज़्यादा ब्राउन हो रहा है और बहुत ही ज़्यादा कड़क और स्ट्रॉन्ग चाय बन रही है और खुशबू भी बेहतरीन आ रही है। बहुत मज़े की ये चाय बनती है। कौन कौन है मेरी तरह चाय लवर, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तो बस चाय हमारी बिल्कुल रेडी हो गई है। चूल्हा बंद करने से पहले एक से दो दफ़ा इस तरह से बॉयल ज़रूर दीजिएगा चाय को, एक से दो दफ़ा। देखें हाई फ्लेम किया, फिर लो कर दें, फिर एक दफ़ा हाई फ्लेम करें, इस तरह से ऊपर आने लगे, फिर चूल्हे को कर दें बंद और निकाले कप में होटल वाली चाय को करें एंजॉय घर पर ही। अक्सर ख़ानदानों में सुना है कि कोई एक लेडी ज़रूर होती है जो कि चाय बहुत अच्छी बनाती है और चाय के लिए वो बड़ी मशहूर होती है कि भाई चाय तो वो ही बहुत ज़बरदस्त बनाती है। तो अगर आपको भी मशहूर होना है, तारीफ़ें बटोरनी है तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। गारंटी है मेरी आप सबको बहुत पसंद आएगी ये चाय। ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। कैसी लगी आज की मेरी ये रेसिपी? अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करना तो बनता है, प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर लेकर आऊँगी एक धमाकेदार रेसिपी इंशाल्लाह। तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखें बहुत सारा ख्याल और ज़बरदस्ती होटल वाली kadak chai को करें घर पर ही इंजॉय। अस्सलाम वालेकुम।